चलिए आज हम चैप्टर फोर स्टार्ट करने वाले STRUCTURE OF ATOM। बड़े ध्यान से इस चैप्टर को मेरे साथ सुनिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। तुम्हारी किस्मत खराब है कि मुझे ऑनलाइन करवाना पड़ रहा है, क्योंकि ऑफलाइन में ही ज़्यादा अच्छे से सीखा जा सकता है। फिर भी कोशिश करेंगे कि तुम अच्छे से सीख पाओ इसे। तो ध्यान देना है वो ये देना है कि इस चैप्टर के अंदर बहुत सारी बातें वहीं से रिव्यू होने वाली है। तो सबसे पहले हम जो इस चैप्टर के जो कॉन्सेप्ट मैपिंग है उसकी बात करेंगे। हमारा STRUCTURE OF ATOM है तो एटम हमारा मेन कंसर्न है। ओके, <coughs> एटम के अंदर जो हम बात करेंगे वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बात करेंगे। तो कुछ बातें आपको ध्यान से समझनी है कि ये क्या होता है कि एटम अगर हमारे पास है तो एटम का जो स्ट्रक्चर आपको याद होगा, हमने एक एटम का स्ट्रक्चर बनाया था। और एटम का स्ट्रक्चर कैसे बनाया था, यहाँ पे मैं कोशिश करूँगा यहाँ बना सकूँ तुम्हारे लिए। ऐसे एक स्ट्रक्चर बना था एटम का। ये बीच में हमारे पास क्या था, इसका न्यूक्लियस था, इसमें हमारे पास प्रोटॉन थे और इसके बाहर जो शेल थी उसमें क्या थे, इलेक्ट्रॉन थे। ठीक है, तो यही वो सब एटॉमिक पार्टिकल है। आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था <clears throat> कि एटम सबसे छोटा पार्टिकल होता है। ये बात जॉन डाल्टन ने दुनिया को बताई थी। उन्होंने एक थियरी दी थी अपनी, डाल्टन एटॉमिक थियरी, जिसके पोस्टुलेट आपने लर्न किए थे। ठीक है, यहाँ पे भी हम उन्हीं चीजों के बारे में आगे देखेंगे कि वो क्या पोस्टुलेट थे और किस तरीके से उनको जो है वो हम लोगों ने समझा था। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस चीज पे। ओके, अब <clears throat> अगर तुम यहाँ पे देखो तो ये तीन सब एटॉमिक पार्टिकल आपके एटम के अंदर मौजूद होते हैं, electron, proton and neutron. Alright, electron पे देखिए, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने की थी? सारे एक एक नंबर के क्वेश्चन है, बड़ा अच्छे से नोट्स वाले फॉर्मेट आपको करा रहा हूँ मैं। इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया था थॉम्सन ने, ध्यान दीजिएगा, थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी और किसके रूप में की थी? कैथोड रेज के रूप में की थी। कैथोड रेज, कैथोड का मतलब है कैथोड टर्मिनल से पैदा होती है। दो टर्मिनल होते हैं आपके, दो इलेक्ट्रोड होते हैं आपके, एक होता है कैथोड, एक होता है एनोड। कैथोड होता है नेगेटिवली चार्ज और एनोड होता है पॉजिटिवली चार्ज। तो इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर करने वाले जो आदमी थे, जो साइंटिस्ट थे, दैट वाज थॉम्सन। ऑलराइट, और इन्होंने कैथोड रेज के थ्रू इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया था। इन्होंने बताया था कि जो चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पे, ये सारी बातें याद रखने वाली जो आपको लर्न करनी है। जो चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पे वो होता है minus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. C का मतलब यहाँ पे कूलम है, सी फॉर कूलम, सी का मतलब चार्ज नहीं है। ठीक है, और जो मास कैलकुलेट किया था वो था nine point one into ten raise to the power minus thirty one, minus है ये, ध्यान देना, यानी कि मैं 9.1 लिख के और उसके नीचे क्या लगा दूँ, 1 के आगे 31 जीरो लगा दूँ, वो वैल्यू बताई थी। अब इसका मतलब समझ रहे हो कि ये लगभग जीरो के बराबर है ये मास, इसीलिए इलेक्ट्रॉन का कोई मास कैलकुलेट नहीं होता। ये इलेक्ट्रॉन के मास को हम क्या मान के चलते हैं, जीरो मान के चलते हैं।
ओके, उसके बाद आते हैं दूसरा सब एटॉमिक पार्टिकल। जो दूसरा पार्टिकल होता है एटम का वो होता है प्रोटॉन। और प्रोटॉन कहाँ होता है? यहाँ न्यूक्लियस में, इस जगह पे प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस के अंदर। तो प्रोटॉन पे कैसा चार्ज होता है बेटा? प्रोटॉन पे चार्ज होता है पॉजिटिव चार्ज, प्लस का चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है नेगेटिव, प्रोटॉन पे चार्ज होता है पॉजिटिव, और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता है, जीरो चार्ज होता है आपका। ध्यान से समझिएगा मेरी सारी बातें ये। ओके, प्रोटॉन को डिस्कवर करने वाले जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था गोल्डस्टीन। गोल्डस्टीन, ध्यान से समझिएगा सारी बातें। और इन्होंने प्रोटॉन को डिस्कवर किया था किसके थ्रू? एनोड रेज से, यानी कि एनोड पॉजिटिव टर्मिनल होता है, वहां से निकलने वाली जो रेज थी उनको कैनाल रेज का नाम दिया गया और उसी के बेसिस पे इन्होंने प्रोटॉन को डिस्कवर किया था। प्रोटॉन पे इन्होंने जो चार्ज बताया था that was plus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. ध्यान से देखिए, ये इलेक्ट्रॉन पे माइनस है, सेम वैल्यू है, न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है, प्रोटॉन पे प्लस है, सेम न्यूमेरिकल वैल्यू है, बस साइन का फर्क है दोनों में, एक प्लस एक माइनस है। और प्रोटॉन का जो मास कैलकुलेट हुआ था that was one point six seven three into ten raise to the power minus twenty seven K G. और ये इस वैल्यू को हम ये मान के चल सकते हैं कि इस मास को हम मान के चलते हैं वन यूनिट मास। कितना? वन यूनिट मास। उसके बाद तीसरा सब एटॉमिक पार्टिकल जो था that was the neutron, उसका नाम था न्यूट्रॉन। और इसको जो बताया था, इसके बारे में जो इन्वेंशन किया था, डिस्कवरी किया था, वो थे चैडविक। स्पेलिंग के लिए तुम चैडविक याद रख सकते हो, लेकिन इनको एक्चुअल में प्रोनाउंसिएशन इनका क्या होगा? कैडविक होगा। <coughs> और ये जो न्यूट्रॉन है इसकी जो डिस्कवरी की थी वो अल्फा पार्टिकल से की थी। Alpha particle positively charge particle होता है जिसका मास जो है फोर यूनिट होता है और चार्ज इस पे प्लस का नहीं होता है, बल्कि कैसा होता है? न्यूट्रल चार्ज होता है, इस पे कोई चार्ज नहीं होता। समझ में आ गई बात? तो इसको अल्फा पार्टिकल या लाइटर जो एलिमेंट है उससे डिटेक्ट किया गया था। इसका नेचर कैसा होता है? न्यूट्रल होता है, मतलब कोई चार्ज इस पे नहीं होता, राइट। उसके बाद इसका मास देखेंगे तो बिल्कुल उतना ही है जितना यहाँ पे आप देख पा रहे हो, उतना ही मास आपको न्यूट्रॉन का मिल रहा है। मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास <coughs> सेम होता है, जिसको हम न्यूमेरिकली वन कैलकुलेट करते हैं, वन, क्योंकि इस वैल्यू को याद रखना मुश्किल होता है न्यूमेरिकल्स में। समझ गए? तो ये हो गए एटम के अंदर के तीन सब एटॉमिक पार्टिकल। अगर ये हमारा एक एटम है ऐसे करके, तो इस एटम के अंदर एक न्यूक्लियस है बेटा, इस न्यूक्लियस में प्रोटॉन है आपके पास, न्यूट्रॉन इसमें, ठीक है, और इसके बाहर जो शेल है उन शेल के अंदर घूम रहे हैं इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन का मास जीरो माना जाता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन का मास प्लस वन माना जाता है, न्यूट्रॉन पे चार्ज जीरो होता है और न्यूट्रॉन का मास भी प्रोटॉन की तरह वन यूनिट ही माना जाता है। ये बातें सारी आपको ध्यान से सुननी है, समझनी है। अब आगे बढ़ते हैं। ये सारा ये वीडियो मैं अपने जो है वो यूट्यूब पे डाल दूंगा और वहां से आप इसको आपके पास लिंक आ जाएगा तो आप उसको आराम से दोबारा देख सकते हो। और ये नोट्स अपने कॉपी पे नोट करोगे सारे के सारे, इन्हें तैयार करोगे। एग्जाम में बहुत सारे एक एक नंबर के क्वेश्चन आप देख सकते हो, आपसे पूछा जा सकता है इलेक्ट्रॉन को किसने डिस्कवर किया, इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, एक्चुअल चार्ज क्या है, इलेक्ट्रॉन का एक्चुअल मास क्या है, प्रोटॉन को किसने डिस्कवर किया, सारे एक एक वन मार्कर क्वेश्चन है आप।
समझ पा रहे हो ध्यान से? अब देखिए आगे, अब हम एटम के मॉडल्स की बात करेंगे। ये जो एटम था ये ऐसे नहीं कि ऊपर आसमान से आया और सीधा धरती पे लोगों के पास आ गया कि लो जी मैं हूँ एटम। इसको अलग अलग लोगों ने शुरुआत की थी स्ट्रक्चर ऑफ एटम को समझने की, और सबसे पहले जो व्यक्ति था जिसने सबसे पहले स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में बताया वो था थॉम्सन। ठीक है, उन्होंने सबसे पहले अपना मॉडल दिया था जिसे कहा जाता है थॉम्सन्स एटॉमिक मॉडल, यानी कि फर्स्ट मॉडल थॉम्सन ने दिया था और उन्होंने बताया था <coughs> कि जो एटम है वो कैसा होना चाहिए। हालाँकि उन्होंने सबसे पहले बताया था तो आप समझ सकते हो कि उनका जो वो मॉडल था वो एक्यूरेट नहीं था, उसमें बहुत सारी खामियाँ रही होगी, लेकिन अच्छी बात यह थी कि कोई ऐसा पहला इंसान था जिन्होंने ये बताया कि एटम का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ध्यान से समझिए उन्होंने इसको कैसे कंपेयर किया। उन्होंने कहा कि जो एटम होता है वो वाटरमेलन, जैसे आप लोगों ने तरबूज देखा होगा ना, उसकी तरह बताया उन्होंने कि जैसे तरबूज होता है अंदर से, अंदर से उसमें रेड कलर का होता है मटेरियल जिसे हम खाते हैं, लेकिन उसमें सीड होते हैं बहुत सारे, ब्लैक ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं, तो उसके बारे में उन्होंने बताया। ठीक है, उसके बाद दूसरी अगर आगे बढ़े तो नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, electron present in the positively charge sphere. तो ये तरबूज को अगर आप अंदर से काट के देखते हो तो उसमें रेड कलर का जो रीजन था वो सारे का सारा क्या था, वो था पॉजिटिव वैल्यूज में, उसको पॉजिटिव बताया उसने। ऑलराइट, क्योंकि उसको इतना तो पता था कि जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं इनमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की कंडीशंस है, इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है <clears throat> इस पूरे स्फीयर को, यानी कि पूरे के पूरे वाटरमेलन को क्या कहा कि वो पॉजिटिव स्फीयर है और उसके अंदर जो छोटे छोटे डॉट्स है, यानी कि जो सीड्स है ब्लैक कलर के, वो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। मतलब वो ये नहीं बता पाया था कि एटम के अंदर न्यूक्लियस भी है। ध्यान से समझिएगा, अभी न्यूक्लियस की कोई अता पता नहीं था थॉम्सन के मॉडल के टाइम पे लोगों को ना दुनिया को, बस इतना पता था कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज उसमें होता है। तो पॉजिटिव चार्ज को पूरा उन्होंने तरबूज का पूरा पार्ट जो है वाटरमेलन का, उसको क्या कह दिया कि वो पॉजिटिव स्फीयर है, और उसमें नेगेटिव पार्ट क्या था, छोटे छोटे जो सीड्स होते हैं that is the negative part. उसके बाद दूसरे जो साइंटिस्ट आए उनका नाम था रदरफोर्ड्स, रदरफोर्ड, उन्होंने भी अपना एक एटॉमिक मॉडल दिया। रदरफोर्ड का जो मॉडल था दूसरे नंबर पे वो थे। उन्होंने जो कमियाँ थॉम्सन ने अपने मॉडल में छोड़ी थी उन कमियों को ठीक करके रदरफोर्ड ने अपने नए एटॉमिक मॉडल को दुनिया के सामने पेश किया। अब उन्होंने कुछ खास बातें बताई। उन्होंने क्या कहा था कि atom has maximum empty space. उन्होंने कहा कि जैसे वाटरमेलन के लिए किसने कहा था, ठीक है, थॉम्सन ने कहा था कि पूरे का पूरा स्फीयर पॉजिटिव है, भरा हुआ है, लेकिन रदरफोर्ड ने कहा कि नहीं, एटम का ज्यादातर हिस्सा खाली है, उसमें कुछ नहीं है, एम्प्टी स्पेस है, ठीक है, और जो पॉजिटिव चार्ज है वो कहाँ ऑक्यूपाई कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज कहाँ ऑक्यूपाई कर रहा है, उन्होंने कहा कि पॉजिटिव चार्ज जो है ये ऑक्यूपाई कर रहा है बहुत थोड़ी सी जगह पे, और वो थोड़ी सी जगह आगे जाके बोर ने जब उसी मॉडल को दिया तो उन्होंने उसे नाम दिया था, ठीक है, न्यूक्लियस। क्या नाम दिया था, दैट वाज कॉल्ड न्यूक्लियस।
ठीक है? और न्यूक्लियस इज़ वेरी स्मॉल, ये बात भी हमें किसने बताई थी? रदरफोर्ड ने बताई थी। ध्यान से समझिएगा मेरी सारी बातें, ध्यान से फोकस कीजिएगा, ठीक है? जितना आप ध्यान दोगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। <clears throat> अब आगे देखिए, बोर्स एटॉमिक मॉडल, तीसरा मॉडल किसने दिया था? तीसरा मॉडल दिया था बोर ने, और ये सबसे कन्वीनियंट मॉडल था, सबसे बेहतर क्वालिटी का मॉडल था ये बोर का जो मॉडल था आपका, ठीक है। उन्होंने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कहाँ डिस्ट्रीब्यूट होते हैं? शेल में, जो मैं तुम्हें ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर तुम्हें याद हो तो भी थोड़ी देर पहले मैंने तुम्हें इस तरीके से एक STRUCTURE OF ATOM बनाया था, लाइक दिस, ठीक है। और इसमें ये बीच में मैंने न्यूक्लियस बनाया था। ये आज हम जानते हैं, उस टाइम में जब थॉम्सन ने, रदरफोर्ड ने और बोर ने दिया था, उस टाइम पे इतना डिटेल नहीं पता था, ये धीरे धीरे क्लियर हुआ और आज हमारे पास सबसे बेहतर जो बेस्ट क्वालिटी हो सकती है, जो बेस्ट फॉर्मेट हो सकता है STRUCTURE OF ATOM का, वो है। तो बोर ने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ऐसे शेल में, ये न्यूक्लियस के बाहर इस तरीके की शेल है, इसमें घूमते रहते हैं लाइक दिस, ये वाले, ओके। और ये जो बीच में आपको डार्क रीजन में कर रहा हूं ये था, ठीक है, न्यूक्लियस, यानी कि ये पॉजिटिव स्फीयर था, ये उनकी बात थी, ठीक है। अब <clears throat> अगर आगे बढ़े तो उन्होंने एक और रूल हमें दिया था, उस रूल का नाम क्या था? दैट रूल वाज कॉल्ड, ठीक है, टू एन स्क्वायर। इसे बोर बुरी स्कीम भी कहा जाता है। इसी से आपको याद होगा मैंने क्लास के अंदर तुम्हें क्या कैलकुलेट करवाए थे कि किस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकते हैं, ठीक है। तो this is called two N square formula कि अगर मुझे पहले शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने की कितने आ सकते हैं, तो एन मेरी पहली शेल है तो एन की वैल्यू वन है, एन की जगह पे ये टू मैंने ऐसे कैसा रख दिया, यहाँ देखिए ये टू एन स्क्वायर में लिख रहा हूं ऐसे करके सपोज, ठीक है। मुझे first shell number of electron calculate करने, तो मैंने टू लिखा यहाँ पे, मल्टीप्लाई का साइन लगाया और यहाँ वन का क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया। तो आपको पता है वन का स्क्वायर वन होगा, तो टू वन जा टू, मतलब फर्स्ट शेल में आपके पास मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन ही आ सकते हैं। ऐसे अगर आप सेकंड शेल में निकालना चाहते हैं तो एन की जगह पे टू का स्क्वायर करके टू टू जा फोर हो जाएगा, ठीक है, सॉरी टू टू जा फोर और फोर टू जा एट हो जाएगा। इस तरीके से आपको पता लग जाएगा कि सेकंड शेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। और ये सब बातें आपको क्लास में मैंने करवाई है, समझ में आ गया। उसके बाद अब आगे देखिए, वैलेंस शेल जो है उनके अंदर जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उन्हें क्या कहते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वाली बात आपको समझ में आ रही होगी, this all have been done in the class, समझ गए। उसके बाद अब आगे देखिए, उन्होंने इन शेल को नाम दिया, फर्स्ट शेल का जो नाम रखा उन्होंने वो रखा बेटा के, सेकंड शेल को नाम दिया उन्होंने एल, थर्ड शेल को नाम दिया उन्होंने एम, और फिफ्थ शेल, फोर्थ शेल अगर थी तो उसको नाम दिया एन, या फिर वन टू थ्री फोर भी आप कह सकते हो। तो ये तीन मॉडल जो है, ठीक है, STRUCTURE OF ATOM के रूप में हमें देखने को मिले। सबसे पहला मॉडल जो एटम का दिया था वो थॉम्सन ने दिया था, दूसरा मॉडल रदरफोर्ड ने दिया था, तीसरा मॉडल हमें बोर ने दिया था। और सबसे ज्यादा बेस्ट क्वालिटी का, सबसे बेहतर क्वालिटी का जो मॉडल था वो किसका था, बोर का ही मॉडल था। अब आगे आए तो एटम के बारे में और थोड़ी बहुत जानकारी हम लेते हैं। जैसे एटम को समझने के लिए हमें किन किन चीजों का पता होना चाहिए, एटॉमिक नंबर का। और ये बात भी मैं क्लास में आपको पहले ही बता चुका हूं कि what is atomic number, the total number of proton present in the nucleus of any atom is called its atomic number. अगर मैं कह रहा हूं कि सोडियम एलिमेंट है, सोडियम का मेरे पास एक एटम है और उसका एटॉमिक नंबर 11 है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं उसके न्यूक्लियस में देखूँ तो उसके न्यूक्लियस में कितने एटम्स है, उसके न्यूक्लियस में मौजूद है आपके 11 प्रोटॉन्स। कितने प्रोटॉन है? 11 प्रोटॉन है, और उन्हीं 11 प्रोटॉन की वजह से उसका एटॉमिक नंबर कितना हो गया? 11 हो गया। तो number of proton present in the nucleus of any of the atom is called its atomic number, ठीक है। और एक बात और याद रखना कि एटॉमिक नंबर जो है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों को काउंट करके नहीं किया जाता है, दोनों में सेम होते हैं। अगर एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है तो जितने उसमें प्रोटॉन होंगे उतने उसमें इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे। ये बात भी बड़े ध्यान से समझने वाली है। <clears throat> उसके बाद atomic number, number of proton और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन से भी हम एक चीज निकालते हैं। यहाँ पे इन्होंने गलत लिखा, ये एटॉमिक नंबर नहीं है वाला, इसको थोड़ा सा करेक्ट करते हैं। This is not atomic number, this is atomic mass, this is atomic mass. यहाँ पे एम, ये बहुत अच्छा तो नहीं लिखा जाता है इसमें, फिर भी जितना लिखा जाता है मैं लिखता हूँ। This is atomic mass. तो एटॉमिक मास क्या होता है? Sum total of proton plus neutron present in the nucleus is called atomic mass. ये नंबर नहीं है, इसे डिलीट कीजिए, दिस इज मास, ठीक है। अब ये माउस से ऐसे ही लिखा जाएगा, क्या करूँ। अब कुछ बातें और हमें आगे देखनी है। एटम के बारे में हम पढ़ेंगे आइसोटोप्स और आइसोबार। ये जितनी भी मैं चीजें तुम्हें बता रहा हूँ ये समझ लीजिए, ये की कॉन्सेप्ट है कि आपको ये बातें अगर आप पहले से ही नोट करके रखोगे तो जब चैप्टर का थोरोली डिटेलिंग चलेगी तो आपको ये लास्ट में ये कॉन्सेप्ट बहुत ब्रीफ में समझ में आ जाएगा कि हमें क्या सिखाया गया था। आइसोटोप्स क्या होते हैं बेटा? आइसोटोप्स वो एटम्स होते हैं, ठीक है, सेम एटॉमिक नंबर होता है लेकिन डिफरेंट मास नंबर होता है, यानी कि atoms of the same element, एक ही एलिमेंट के कई बार ऐसे एटम्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर तो देखो बदल ही नहीं सकते, प्रोटॉन ना निकाल सकते ना डाल सकते हैं, लेकिन हाँ कुछ में प्रोटॉन, अ, के अलावा जो न्यूट्रॉन्स होते हैं उनकी वजह से उनका मास क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है। एंड that is how we का, अ, ऐसे इस तरीके के एटम्स को हम क्या बोलते हैं, isotopes. Atoms of the same element having same atomic number but different mass numbers are called isotopes. And दूसरी कैटेगरी हम पढ़ेंगे आइसोबार की, जिसमें हम ये पढ़ेंगे atoms of the different element जिनका मास नंबर सेम है, यानी कि एटॉमिक मास सेम है बट एटॉमिक नंबर क्या है उनका डिफरेंट है। ये सारा डिटेलिंग करवाऊँगा मैं, ओके। <coughs> ओके, जॉन डाल्टन के बारे में देखिए। John Dalton considered atom to be an indivisible entity. ये बात हमने डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में पढ़ रखी है कि डाल्टन ने बताया था कि एटम सबसे छोटा पार्ट होता है जो इंडिविजिबल होता है, जिसे और नहीं तोड़ा जा सकता। But his concept had to be you know discarded at the end of the nineteen century. लेकिन 18वीं शताब्दी में उनके इस कॉन्सेप्ट को, उनकी इस थियरी को डिस्कार्ड कर दिया गया, मतलब गलत साबित कर दिया गया। व्हेन साइंटिस्ट जो थे ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है, with the help of the experiment they were able to find the existence of charge, यानी कि उन्होंने चार्ज एलिमेंट्स को इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन्स को जो है जब डिटेक्ट किया, पता लगाया कि एटम के अंदर भी उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, एटम अकेला नहीं है, सबसे छोटा नहीं है, बल्कि एटम भी तीन सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बना है, वो थे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तब डाल्टन की वो थियरी जिसमें वो कह रहा है कि एटम जो है सबसे छोटा है, वो क्या हो गई, फेल हो गई। And these particles were called, और इन पार्टिकल को क्योंकि ये एटम के अंदर होते हैं, that's why they were called as sub atomic particle. क्या नाम दिया गया इनको? सब एटॉमिक पार्टिकल्स। ध्यान से समझिएगा। तो अब इस चैप्टर के अंदर हम ये समझने वाले हैं कि जो थियरी पहले हमने डाल्टन की पढ़ी थी, वो थियरी अब स्ट्रक्चर ऑफ एटम के आके क्या हो जाती है, फेल हो जाती है। उसमें बहुत सारी बातें जो बताई गई थी वो उनमें से बहुत सारी बातें क्या थी, रॉन्ग थी, गलत थी। तो अब एक एक करके देखते हैं कि किसने क्या क्या किया। तो सबसे पहले देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी। सबसे पहले किसकी हुई थी? इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी। और ये इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी मैंने शुरुआत में आपको जब फ्लो चार्ट बताया था तो उसमें बताया था कि किसने की थी, जे जे थॉम्सन ने की थी। किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। तो थॉम्सन ने फर्स्ट टाइम इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया। उन्होंने कहा, थॉम्सन ने एक्सप्लेन किया presence of the electron by cathode rays. उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने कैथोड से कुछ रेडिएशन रेज पैदा की और उसमें देखा कि उसमें उन रेडिएशन के अंदर जो पार्टिकल मूव कर रहे थे वो नेगेटिवली चार्ज थे और उसको नाम दिया उन्होंने इलेक्ट्रॉन। तो अब ये फैक्ट जो है इलेक्ट्रॉन के बारे में वो पहले भी हमने पढ़े थे, वो ये है कि जो चार्ज होता है बेटा एक इलेक्ट्रॉन पे, that is minus one point six into ten power minus nineteen coulomb, ठीक है, एज कैलकुलेटेड। और ये किसने कैलकुलेट किया था? ठीक है, रॉबर्ट ई मिलिकन, ये एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये चार्ज कैलकुलेट किया था। और जो मास था, मास कितना कैलकुलेट हुआ था, that was 9.1 into ten to the power minus thirty one, जिसको कि हम ऑलमोस्ट जीरो ही मान के चलते हैं। बात समझ में आ रही है? इसे हम ऑलमोस्ट जीरो ही मान के चलते हैं। ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा सीरियसली आपको सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तब जाके आपको इस चैप्टर की समझ और अकल आएगी। अगर तुम सोच रहे हो कि ये इतने लाइटली समझ में आएगा तो ये चैप्टर बेटा काफी मेहनत माँगता है, ईमानदारी माँगता है, और ये ईमानदारी तभी होगी जब कोशिश करेंगे। अब ये चंदन कहाँ घूम रहा है, इसका चेहरा नजर नहीं आ रहा है, कहाँ चला गया बेटा? अब तुम इतने ही ईमानदारी से अगर क्लास लोगे तो भूल जाओ फिर तुम कि इतने मुश्किल चैप्टर को तुम समझ पाओगे या सीख पाओगे। जब तक पूरी ईमानदारी, पूरी शिद्दत, पूरी ऑनेस्टी अपनी नहीं डालोगे, आपको इनकी चीजें ये इतनी इजी नहीं है। It's not that simple कि आप लग, आपको लगता है कि नहीं जी बड़े आराम से हो रहा है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। और ये मैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट नोट्स है जो सारे के सारे आपको सीधे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और अगर कोई बच्चा इनको भी ध्यान से सुन के तैयार कर लेता है तो वो सारे क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट कर लेगा। ओके, अब ये जो थोड़ा, अब देखो मैं ये क्लास लगभग अगले एक या डेढ़ मिनट में बंद कर दूँगा क्योंकि हमारा टाइम इतना ही है।
और कल आगे इससे आगे शुरू करेंगे। तो ये फ़िलहाल मैं आपको सारे नोट्स करवा रहा हूँ। अगर स्कूल खुलेंगे तो कोशिश करेंगे थोड़ी और बातें बताऊँ, लेकिन इस चैप्टर पे फोकस कर, कर लीजिएगा बिकॉज़ ये चैप्टर बेटा टफ है, मेहनत मांग रहा है आपसे ये। अब देखो यहाँ पे डिस्कवरी ऑफ़ प्रोटॉन के बारे में बताता हूँ। प्रोटॉन की डिस्कवरी जो है एनोड रेज के थ्रू हुई थी। एनोड मतलब जो पॉजिटिव टर्मिनल से जो रेडिएशंस निकलती है उन्हें एनोड रेज कहा जाता है। वहाँ से इनकी डिस्कवरी हुई थी और इनको कैनाल रेज भी कहा जाता है। किसने की थी? ठीक है, प्रोटॉन को किसने डिस्कवर किया था? ई गोल्डस्टीन ने। स्टार्टिंग में हमने ये बातें पढ़ी थी। ई गोल्डस्टीन भी एक केमिस्ट थे, साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो है इस चीज़ को डिस्कवर किया था, उन्होंने किया था। और उसके बाद उन्होंने कुछ पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल उसमें डिटेक्ट किए थे जिनको नाम दिया था प्रोटॉन्स। क्या नाम दिया था? प्रोटॉन्स। ये कौन बच्चा है? म्यूट रखो, <coughs> अपने आप को म्यूट रखें सारे बच्चे। अब प्रोटॉन के बारे में कुछ बातें आपको सुन लेनी चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, जैसे चार्ज जो होता है बेटा प्रोटॉन पे, that is plus one point six into ten to the power minus nineteen. Ayush Verma mute कर दे बेटा, बड़ी मेहरबानी हो जाएगी तेरी।